लाई भी ना गई तनी भाई भी न गई। हो ताने मारदा जहान मैनू सारा। तेरी मेरी ओ टुट गई सोहणिए जिवें टुटिया अंबर तो तारा। स्ट्रगल मेरा चौदह पंद्रह साल से चल रहा है। हाँ तैनू दिल वाले शीशे ते सजाया, दिल कर वेखदा रवां किन्ना सोहना तैनू रब ने बनाया। अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभी भरा नहीं। गोरिया चांद के उंजरिया नियन गोर बाड़ू हो, तोहर जोड़ नईखे केऊ तू भी जोड़ बाड़ू हो।
कहा जाता है कि बिहारियों की जो कला है वो पूरी दुनिया पर हावी है। आपने देखा होगा कि कई ऐसे लोग हैं जो Bihar का नाम रोशन कर रहे हैं, लेकिन उसमें से एक हिमांशु यादव है जिनकी आवाज़ की पूरी दुनिया इस वक्त कायल है। बस तस्वीर उस मुंबई नगरी की देखने के इनके दिल में इच्छा है कि शायद वहाँ तक पहुँच जाए। हमारे साथ बात करने के लिए हिमांशु जी हैं। हिमांशु जी, सपना बड़ा है आपका, हम सब ने आपको सुना, मेहनत की, या लोग बोलते हैं कभी-कभी किसी को होता है कि ऊपर के भगवान की तरफ से, खुदा की तरफ से दी हुई चीज़ें होती हैं, गला होता है और वो गाने लगते हैं।
अ, नहीं, मैं बचपन से ही म्यूज़िक प्रॉपरली सीख रहा हूँ और मेरी माँ माँ ने जो है मुझे बचपन से ही म्यूज़िक सिखाया है और लगभग मैंने पंद्रह सोलह साल अपने जीवन का जो है संगीत को दिया है। स्ट्रगल मेरा चौदह पंद्रह साल से चल रहा है और जब मैं सात आठ साल की उम्र में था तब से मैं म्यूज़िक सीख रहा हूँ।
अच्छा, कहा यह जा रहा है आपके बारे में कि जो आवाज़ में खनक है वो लोगों को अपनी तरफ खींच ला रही है। शायद मुंबई तक बात बात पहुँचे, बड़े जो म्यूजिक डायरेक्टर हैं उन तक बात पहुँचे तो शायद हिमांशु की अगली उड़ान मुंबई होगी।
जी बिल्कुल, मैं हमेशा से यही मेरा सपना रहा है कि मुझे मुंबई जाने का बड़ा शौक़ है। शौक़ इन द सेंस कि मतलब मेरा एक एम्बिशन है, मेरा एक सपना है कि वहाँ जाऊँ मैं, वहाँ पे लोगों के साथ मुझे मौका मिले काम करने का।
हो जाए दो लाइन पहले।
मैं सुना देता हूँ, आजकल काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है तो मैं वही सुनाता हूँ आपको। हम्म, लाई भी न गई तनी भाई भी न गई, लाई भी न गई तनी भाई भी न गई, हो ताने मारदा जहान मैनू सारा, तेरी मेरी ओ टुट गई सोहणिए, जिवें टुटिया अंबर तो तारा। तेरी मेरी ओ टुट गई सोहणिए, जिवें टुटिया अंबर तो तारा।
अच्छा, रियाज कितने घंटे करते हैं आप? उम्र आपकी कितनी होगी, एजुकेशन कितनी?
मैं अभी 29 इयर्स का हो गया हूँ 14 मार्च को, और रियाज़ मेरा लगभग ढाई से तीन घंटे का होता है डेली का। और क्योंकि रियाज़ के टाइम और भी बढ़ा सकता हूँ, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी है घर की, तो मुझे अपने जॉब पे भी जाना पड़ता है, तो वहाँ पे भी अ, मुझे टाइम देना पड़ता है, जिसकी वजह से अ,
अच्छा, इश्क हुआ था तब गाने से इश्क हुआ या इस गाने से ही सिर्फ इश्क है आपको?
नहीं, मुझे एक्चुअली म्यूज़िक से ही लगाव है और मुझे कोई भी गाना अच्छा लगता है तो मैं उसको बड़ी शिद्दत से चाहता हूँ कि मैं उस गाने को गाऊँ।
चलिए कुछ लाइन और हो जाए।
मैं सुनाता हूँ आपको। <clears throat> क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ, जहाँ से ज़माने को गुजरे ज़माना हुआ। मेरा समय तो वहीं पे है ठहरा हुआ, बताऊँ तुम्हें क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ।
क्या खूबसूरती है इस आवाज़।
ये ये जो है नुसरत फ़तेह अली खान साहब को बढ़िया खींचते हैं। हाँ लीजिए।
तो ये जो आवाज़ है आपकी, जो लय है, जो खनक है, कहीं से नहीं लगता है कि एक गांव, एक छोटे से शहर या एक Bihar से गाने वाला आदमी, कला को आपने बहुत मेहनत से हासिल की है। नुसरत फ़तेह अली ख़ान को आप लोग उस्ताद मानते हैं, लोग जब उनका नाम लेते हैं तो ये इस तरह से कान पे अदब से नाम लेते हैं। नुसरत फ़तेह अली ख़ान की वो लाइन जो आपको दिल को बहुत ज़्यादा करीब छूती हो।
प्यार तेरा है जिंदड़ी मेरी, करनी है बस पूजा तेरी। प्यार तेरा है जिंदड़ी मेरी, करनी है बस पूजा तेरी। तैनू दिल वाले, हाँ तैनू दिल वाले शीशे ते सजाया, दिल कर वेखदा रवां किन्ना सोहना तैनू रब ने बनाया।
अच्छा, बॉलीवुड में कौन ऐसे सिंगर है जो आपके बहुत करीब हैं, जिनको सुन करके आपको लगता है कि इनकी आवाज़ और ये सारी चीज़ें नकल करनी, उनके रास्ते पे चलने की जो कोशिश आपकी होती है?
देखिए, मैं एक्चुअली मैं बहुत सारे आर्टिस्ट को मैं तो सुनता हूँ, लेकिन मैं अपने तरीके से अपनी चीज़ों को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन हाँ, मैं रफ़ी जी को और सोनू निगम सर को मैं बहुत ज़्यादा सुनता हूँ।
रफ़ी साहब के तो सब दीवाने आज भी, उनकी भी दो लाइन होना चाहिए।
हाँ, तो मैं मैं कुछ सुना देता हूँ उनका।
जी।
ठीक है अ, बहुत हाँ, बहुत ही प्यारा गाना है, उसका एक लाइन मैं आपको सुनाता हूँ।
हाँ, रफ़ी साहब हम्म।
हम्म, अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभी भरा नहीं, अभी ना जाओ छोड़ कर के दिल अभी भरा नहीं।
सोनू निगम की कुछ एक लाइन दो लाइन हो जाए।
हाँ। है सुना ये पूरी धरती तू चलाता है, मेरी भी सुन ले अरज मुझे घर बुलाता है। भगवान है कहाँ रे तू, ए खुदा है कहाँ रे तू।
अच्छा हिमांशु जी, सुबह से ही आप गाना गा रहे हैं, अलग अलग जगह जा रहे हैं। आप जिस इलाके से आते हैं, हम आप जिस इलाके, वहाँ भोजपुरी एक बड़ी अच्छी भाषा है। हालांकि अश्लीलता को लेकर के बातें चीतें हो रही हैं और लोग उसका विरोध कर रहे हैं, सारी चीज़ें हैं, तो भोजपुरी भी दिल के करीब होगी, उसकी भी दो लाइन बस आखिरी, हम ज़्यादा तकलीफ आपको नहीं देना चाहते हैं।
जी जी बिल्कुल, मैं आपको दो लाइन सुनाता हूँ। बहुत ही बेहतरीन गाना है और शायद लोग को भी पसंद आए, तो मैं सुनाता हूँ। हम्म। गोरिया चांद के ओंजरिया नियन गोर बाड़ू हो, गोरिया चांद के ओंजरिया नियन गोर बाड़ू हो, तोहर जोड़ नईखे केऊ तू भी जोड़ बाड़ू हो, तोहर जोड़ नईखे केऊ तू भी जोड़ बाड़ू हो।
तो ये थे हमारे साथ हिमांशु यादव। इनका एक ख्वाब है, इनका एक सपना है कि मुंबई तक ये जाएं और हमारी भी यही दुआ है, जिस तरह की आवाज़ है, खूबसूरती है, लय है, ये सारी चीज़ें, कहा जाता है कि रियाज जो होता है, अगर कोई फनकार कलाकार जो गाना गाने वाला है, संगीत से मोहब्बत रखता है, अगर नगमे से उसे प्यार है, तो वो बहुत वक्त देता है। और इन्होंने कहा कि हमने एक बहुत वक्त दिया है इसके लिए, और मेरी ख्वाहिश है, मेरा एक सपना है, ख्वाब है कि ख्वाबों की दुनिया में, यानी मुंबई जो एक ख्वाब की नगरी है, वहाँ जा कर के अपनी आवाज़ दें और बॉलीवुड के लिए गाएं, ताकि हमारा जो अपना एक मिशन था ज़िंदगी में कि चलो भाई संगीत से प्यार है तो एक ऊंचा मुकाम हासिल करें, हमारी भी दुआ है। और शायद इंटरव्यू के बाद ये चीज़ें जब लोगों तक जाएगी, बॉलीवुड में जो लोग हैं, बड़े म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, जो मैं कंपनी के मालिक हैं, वो ज़रूर हिमांशु के कला की कदर करेंगे। और इनकी जो तस्वीर है, जो खूबसूरत है, जो बयान है, जो नुसरत फ़तेह अली खान की जो राग है, सोनू निगम की जो खनक है, वो सारी चीज़ें हैं। तो हम आशा और उम्मीद करते हैं कि ज़रूर इन्हें बॉलीवुड तक।